अपडेट्स, काउंसलिंग, टीचिंग यहाँ मिलेगा सब। Students, just press the bell icon and subscribe Mahamana Education Hub.
Banaras Hindu university के साल 2019 में पीईटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट एंट्रेंस टेस्ट में जितने भी विद्यार्थी परीक्षार्थी अपीयर हुए थे उन सभी का रिजल्ट ऑलरेडी आ चुका है और इनफैक्ट काउंसलिंग डेट भी आ चुकी है, लेकिन बहुत सारे कोर्सेज के एप्लीकेंट्स को अभी तक call letter नहीं जा नहीं भेजा गया है और इस बात से बहुत सारे लोग परेशान हैं कि सर मुझे call letter कब आएगा। हालांकि जैसा मुझे पता है और मैं ऑलमोस्ट 100% श्योर हूं कि आपकी काउंसलिंग जो है किसी भी कोर्स की 15 जुलाई से पहले नहीं है, 15 जुलाई से ही स्टार्ट हो रही है इनफैक्ट पीजी के मैक्सिमम कोर्सेज की काउंसलिंग और उसके बाद ही अलग अलग कोर्सेज की काउंसलिंग है, चाहे वो साइंस का डिपार्टमेंट हो, आर्ट्स का हो, सोशल साइंसेस का हो या फिर संस्कृत का हो या फिर किसी भी फील्ड का हो या कॉमन हो कुछ। ऑल राइट, तो इन सभी का जो है call letter बहुत जल्द आ जाएगा। हालांकि ये जैसी सूचना आई थी कि आप सभी को 6 तारीख तक, मतलब कि 6 जुलाई तक काउंसलिंग लेटर भेज दिए जाएंगे, call letter भेज दिए जाएंगे, but still it has not been sent to your email ID और द काउंसलिंग पोर्टल को अपडेट नहीं किया गया है, उस लिंक को अपडेट नहीं किया गया है जो आप खोल सके लॉगिन करने के बाद में। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, आप बिल्कुल इंतज़ार कीजिए, अगले एक से दो दिन में ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, क्योंकि ये अगर नहीं भेजा गया है तो ये BHU उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, आपको कोई मुसीबत में नहीं डाल सकता और उसके लिए BHU भी रिलायबल भी है, रिस्पॉन्सिबल भी है, ऑल राइट, जवाबदेह भी है, आपको कोई समस्या नहीं आएगी, आपका काउंसलिंग लेटर निश्चित रूप से भेजा जाएगा। और एक बात और है, मैं फिर से बता देता हूं कि प्रेफरेंस एंट्री जो जहां पे भरनी होगी, प्रेफरेंस एंट्री के समय ये मांगता है, उस जगह पे लिखा होता है कि परसेंटेज ऑफ क्वालिफाइंग मार्क्स, तो क्वालिफाइंग मार्क्स की जगह आपको ग्रेजुएशन का मार्क्स भरना है। ग्रेजुएशन में आपने जितने भी मार्क्स स्कोर किए थे, मान लिया जाए अभी तक आपका ग्रेजुएशन फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है, तो स्टिल अभी तक जो सेकेंड ईयर तक का रिजल्ट है या फिर फाइव सेमेस्टर का रिजल्ट है ओवरऑल, उस परसेंटेज को अप्रॉक्स डाल दीजिए, वो कोई समस्या नहीं खड़ा करेगा आपको। ऑलराइट, क्योंकि ज़रूरत सिर्फ इतना है कि 50% मार्क्स मिनिमम आपके होने चाहिए। तो इसमें गलती मत कीजिएगा, ये मत समझ लीजिएगा कि कहीं हमें दूसरा मार्क्स डालना है, मतलब कि वो मार्क्स जो आपने पीईटी में स्कोर किया है, नहीं, उसका परसेंटेज नहीं डालना है, बिल्कुल नहीं डालना है। और परसेंटेज में कन्वर्ट करके दशमलव के दो अंकों तक मार्क्स को फिल करना है उस फिल इन द ब्लैंक्स में, राइट। तो मैं अब समझता हूं कि आप इन सभी बातों को लेकर के ज़्यादा चिंतित नहीं होंगे, सारी समस्याओं का समाधान हो चुका है।
including your call letter कि बहुत जल्द आ जाएंगे। आप सब्र कीजिए, बिल्कुल आ जाएंगे। पंद्रह जुलाई से काउंसलिंग है तो अभी स्टिल फाइव डेज से ज़्यादा समय है आपके पास। और काउंसलिंग जो प्रेफरेंस लेटर है, प्रेफरेंस लेटर आपकी काउंसलिंग से दो या तीन दिन पहले एक्टिवेट होगा वो लिंक, कृपया चेक करते रहिएगा। कृपया करके इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिए और अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching and all the best for your bright future. God bless you all. Good luck.